Hello and good morning दोस्तों। Good morning, good morning Pratiksha, motivation, Sanjana, good morning. कैसे हो सभी के सभी? कैसी चल रही है पढ़ाई और कैसा चल रहा है सब कुछ? Good morning, good morning, good morning. तो आज जो है मैं नाइन्थ चैप्टर करने वाले हैं और आप सभी को पता है इस क्लास के अंदर में यानी कि class 6 की जो history की NCERT है उसके अंदर में 11 चैप्टर है ना। तो आज हम नाइन्थ करेंगे, फिर मंडे और ट्यूसडे को दसवां और ग्यारहवां चैप्टर करके class 6 की अपनी NCERT कंप्लीट हो जाएगी history की। फिर उसके बाद में हम क्लास सेवन्थ की करेंगे, फिर एट्थ की करेंगे, फिर नाइन्थ और टेंथ, इलेवंथ और ट्वेल्थ की करेंगे। तो ये लगातार रहने वाली है सीरीज़ और आप सभी को हेल्प भी मिलेगी इससे। तो आज चैप्टर 9 कर रहे हैं हम। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं, ट्विटर पर जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, टेंशन और लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाया करेगी। ये बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए दोस्तों कि आप अगर यूपीएससी का कोई कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो ये कोर्स परचेस करिए। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसके अंदर में जीएस मिलेगा Prelims प्लस मेंस के लिए, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं। कोड क्या यूज़ करना है, पीआरटी लाइव कोड आपको यूज़ करना है। तो आज ये चैप्टर में हम क्या बात करने वाले हैं, हम बात करेंगे इस चैप्टर का नाम क्या है, ट्रेडर्स, किंग एंड पिलग्रिम्स। तो पिलग्रिम्स के अंदर में हम बात करेंगे बुद्धिज्म की बात करेंगे, कुषाण की बात करेंगे, ठीक है, हम ट्रेडर्स की बात करेंगे, ट्रेड रूट की बात करेंगे, सिल्क रूट अभी आजकल चाइना वाला बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर में है। हम किंग्स के अंदर में क्या नाम है सातवाहनाज की बात करेंगे, हम आप बात करेंगे क्या नाम है चेराज की, चोलाज की, पांड्याज की बात करेंगे। ये सारी चीज़ें हम बात करने वाले हैं। और मैं आपको दोस्तों ऑलरेडी ये चीज़ें कई बार समझा चुका हूँ, बता चुका हूँ कि ट्रेड, ट्रेड से फिर टैक्स, टैक्स से फिर किंग, फिर किंगडम, ये सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड है। तो यहाँ से आपको फैक्ट बहुत मिलेंगे, सारी की सारी चीज़ें। तो हमें कैसे पता चलता है ट्रेड एंड ट्रेडर्स के बारे में, हमें ट्रेड एंड ट्रेडर्स के बारे में कैसे पता चलता है? उसका सबसे अच्छा रीजन है फाइन पॉटरी, जो मिट्टी के जो बर्तन है उनसे हमें पता चलता है। कैसे पता चलता है कि मान के चलिए जैसे एक जगह पर बनाया गया हो, किसी एक साइट पर बनाया गया होगा, उसके बाद वो मल्टीपल साइट्स पे हमें देखने को मिलते हैं। यानी कि हमें अंदाजा लगता है कि ये पॉट्स वहां पर लाए गए होंगे और इन पॉट्स के अंदर में कुछ रख कर लाया गया होगा, यानी कि these potteries were carried by traders from one place, they were made to sell them at other place. यानी कि यहां से हमें पता चलता है कि ट्रेड नाम की चीज होती रही होगी।
और ट्रेड नाम की चीज़ अगर होती होगी तो ट्रेडर्स भी होते होंगे। तो ट्रेड किस किस चीज़ का होता होगा? जैसे साउथ इंडिया के अंदर में अगर देखा जाए, वो किसके लिए फेमस था? केजीएफ देखिए ना, गोल्ड, पेपर। दोस्तों पेपर को तो ब्लैक गोल्ड भी बोला जाता, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। और प्रीशियस स्टोन्स के लिए, मूवी देखी होगी ना, थोर को देखा होगा, तो प्रीशियस स्टोन्स, इसीलिए तस्वीर लगा दी कि याद रहेगा। और रोमन एम्पायर के अंदर में पेपर को क्या माना जाता? ब्लैक गोल्ड माना जाता था, काली मिर्च, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस। मतलब आप सोचिए कि साउथ से ये उधर रोमन एम्पायर में, रोम में क्या होता था, ये ट्रेड किया जाता था सी रूट्स के द्वारा। ट्रेडर्स सी रूट को ढूंढते हुए, रोड से आते हुए, पहाड़ों को क्रॉस करते हुए धीरे धीरे आते हैं, फिर उसके बाद में उन्हें कोस्ट पर जाते हैं, फिर आपको पता है वो अरेबियन सी को क्रॉस करते हैं, बे ऑफ बंगाल को क्रॉस करते हैं, मॉनसून विंड्स की मदद लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब वो सी के थ्रू आते थे तो वो मॉनसून की विंड्स का यूज करते थे। जब मॉनसून की डायरेक्शन होती थी, विंड्स की डायरेक्शन होती थी, तब वो इधर की तरफ से आते थे। थोर नहीं, थनोज, हाँ थैनोज, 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 ठीक है, थोर तो वो ओशन में क्या करना है, ट्रैवल करना है। किसके थ्रू? शिप के थ्रू, नाव के थ्रू। और जब उन्हें ट्रैवल करना है, यानी कि उन्हें स्ट्रॉन्ग एंड स्टर्डी शिप्स भी चाहिए होंगी, जिसको उन्होंने क्या किया होगा, बनाया होगा लंबे रूट के लिए, यानी कि लॉन्ग रूट के लिए। तो यहाँ से आप क्या समझ रहे हैं, यहाँ से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। पहली बात तो, एक सेकेंड, बफर हो रहा है क्या? हाँ थोड़ा सा हुआ है, देखते हैं अगर दोबारा होता है तो ठीक है। मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सबसे पहली बात तो ये समझिएगा कि ट्रेड होता था, फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ट्रेड एक जगह से दूसरी जगह में भी होता था। तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कंट्रीज के बीच में, रीजन्स के बीच में, यानी कि आपके कॉन्टिनेंट्स के बीच में भी क्या होता था, ट्रेड होता था, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या है, यानी कि ट्रेड बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ट्रेड अगर मान के चलिए दो कंट्रीज के बीच में हो रहा है और अगर बीच में ओशन है, तो यानी कि उसको क्रॉस करने के लिए नाव की, शिप की, इन सब की भी क्या रही होगी, जरूरत रही होगी, बोट और शिप की। तो अगर रूट देखने की कोशिश करें, मान के चलिए ग्रीक है, तो ये भारत जब आना चाहे तो एक रास्ता तो ये यहां से आ जाए, लेकिन वो पहाड़ वहाड़ बहुत चढ़ना पड़ता था। और एक ट्रेड का रूट ये भी माना जाता था, आप सभी कैसे जानते हैं, यहां से ऐसे आते रहते, ऐसे आए, ऐसे आए, ऐसे आए, ऐसे आए, इधर चले गए, इधर चले गए, इधर से घूम के इधर चले गए, ये भी एक ट्रेड रूट रहता था। इवन काफ़ी समय तक ये देखिए, मैंने आपको बताया ना, ये देखिए जो सिल्क रूट की मैं बात करता हूँ, चाइना से आते थे, ऐसे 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 करके यहाँ तक आ जाते थे, ये भी सारी चीज़ होती थी। तो मतलब ट्रेड रूट को भी थोड़ा सा क्या करिएगा, नज़र दौड़ाकर रखिएगा।
<coughs> ठीक है, अब अभी हमने बात करी पानी की, शिप की। तो समुद्र के किनारे जो हमारा भारत है, यहां से देखिए पूरा का पूरा ये क्या कोस्ट है, किनारा है, समुद्र का किनारा। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट है। और इस रीजन के अंदर में जिनका कंट्रोल रहा होगा वो भी राजा रहे होंगे। उस रीजन के अंदर में हो सकता है कि एक राजा ने दूसरे रीजन के कोस्ट लाइन को जीतने की कोशिश की होगी। तो यहां पर दोस्तों हमें जिक्र मिलता है, यानी कि सदर्न जो हाफ है हमारा सब कॉन्टिनेंट का, वो लॉन्ग कोस्ट लाइन है, हिल्स भी हैं, प्लेट्यूज भी हैं, रिवर वैलीज भी हैं, और जो इनको कंट्रोल करता होगा, जो इन रिवर वैलीज को कंट्रोल करता होगा, वो बाय डिफॉल्ट क्या हो जाते होंगे, रिच हो जाते होंगे, पावरफुल हो जाते होंगे। तो यहां पर संगम पोएम्स का जिक्र आता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जो संगम पोएम, संगम लिटरेचर की हम बात करते हैं, तो हमें वहां पर तीन मुवेंदर्स का जिक्र मिलता है, मेंशन ऑफ मुवेंदर। तो मुवेंदर कौन होते हैं दोस्तों? चीफ। प्लीज याद रखिएगा, मुवेंदर का जिक्र मिलता है, तमिल वर्ड है जिसके अंदर मतलब होता है थ्री चीफ। और तीन चीफ कौन है? Cholas, Cheras and Pandyas. Please तीनों को याद रखिएगा, चोल, चेरा और पांड्या। प्लीज याद रखिएगा, ये तीनों के तीनों का जिक्र हमें संगम लिटरेचर के अंदर में, संगम पोएम्स के अंदर में इनका हमें जिक्र मिलता है। ठीक है, क्लियर है। और इन तीनों के पावर सेंटर्स दो दो हुआ करते थे। ये भी बड़ी मजेदार चीज है। एक कोस्ट पर पावर सेंटर हुआ करता था और एक इनलैंड यानी कि अंदर जमीनों के अंदर में भी उनका एक कोई ना कोई कैपिटल या फिर पावर सेंटर हुआ करता था। अब मान के चलिए तीन का मैंने जिक्र किया और दो दो है, तो यानी कि तीन दूनी छह, छह पावर सेंटर होंगे। इन छह पावर सेंटर में से दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जिनका बहुत ज्यादा हमें जिक्र मिलता है, एक कौन सा? पुहार और Kaveri Pattanam. Please already UPSC में क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। किसका पोर्ट था ये? चोल का पोर्ट था। और मदुरई किसका था कैपिटल? पांड्याज का। इन दोनों का जिक्र कई जगह पर मिलता है जिनका इस्तेमाल, इन लोकेशन का इस्तेमाल ट्रेड करने के लिए बहुत ज्यादा होता था। मैं आपको फिर समझा देता हूं। सबसे पहला, लोकेशन के कारण में, क्योंकि ये लोकेशन है तो यहां पर इन कोस्ट लाइन पर, क्योंकि अभी मैंने आपको रूट समझाया कि कई सारी शिप इस कोस्ट लाइन पर आती थी। अब इस कोस्ट लाइन पर कई सारे लोगों का क्या रहा होगा, राज्य रहा होगा, और यहां पर जिनका कंट्रोल बढ़ता गया होगा वो क्या बन गए, किंग बन गए, रिच हो गए, पावरफुल हो गए। तो तीन प्रकार के चेला, चेर, चोला, चेरा और पांड्या की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या है, फिर बात की गई कि इनके जो पावर सेंटर हुआ करते थे वो दो हुआ करते थे, एक यहां पर कोस्ट लाइन पर और एक अंदर की तरफ में, इनलैंड में, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा सारी की सारी चीजें हैं।
अब एक और चीज समझिए कि ये जो चीफ थे जिनके राजा की मैंने बात करी, उनके पास पैसा इतना कैसे आता था? तो एक तो तरीका ये हो गया कि भाई साहब दूसरे एरिया में अटैक किया जाए, वहाँ से पैसा लेकर आया जाए। और दूसरा तरीका एक और होता था, क्या, जो रिसीव करते थे, गिफ्ट रिसीव करते थे पीपल से, साथ में दोस्तों जो वहाँ से उस रूट का इस्तेमाल करते थे, क्या, जो उस रूट का इस्तेमाल करते थे कोस्ट लाइन वाला, उनसे भी टैक्स का कलेक्शन करना। क्या करना? टैक्स का कलेक्शन करना। ठीक है, एक और चीज याद रखिएगा, some of the wealth they kept themselves and rest they distributed among themselves. ठीक है, अब एक और चीज याद रखिएगा, कई सारे पोएट्स हैं और उनकी कंपोजिशन हमें मिलती है संगम लिटरेचर के अंदर में, जहाँ पर stones, gold, horses, elephant, chariots, fine cloth, इन सब का जिक्र होता है कि उस समय पर अगर कोई अच्छा करता तो उनको ये अवार्ड दिए जाते थे। क्या दिए जाते थे? अवार्ड दिए जाते थे। अब दोस्तों अभी हमने बात करी किसकी? तीन बहुत इंपॉर्टेंट राज्य की। अब हम बात करेंगे सातवाहनाज की। ऊपर आपका कर्नाटक से उधर से पूरा शुरू होता है। अब सातवाहना ये दोस्तों उसके बाद में देखा जाए तो 200 साल के बाद में एक बहुत पावरफुल एक डायनेस्टी पैदा होते हैं, पूरा आधिपत्य करते हैं। और इसके अंदर में थे जिनका मैं आपके साथ बार-बार जिक्र करता हूं, गौतमी पुत्र Shri Satakarni, most powerful ruler थे। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा किस डायनेस्टी से वो बिलोंग करते थे, तो प्लीज याद रखिएगा सातवाहना उससे बिलोंग करते थे। ठीक है, अब सातवाहना इसलिए इंपॉर्टेंट हो गए, देखिए रूट का कितना इंपॉर्टेंट रोल है। अभी आपको देखा कि कोस्ट लाइन वाले रूल पे वहाँ पर चोल, पांड्या, चेरा, इनका रूल। अभी हम देख रहे हैं कि अगर विद इन इंडिया देखा जाए तो नॉर्थ को साउथ से जोड़ने वाला, जिसको हम दक्षिण पथ के नाम से भी जानते हैं, क्या दक्षिण पथ के नाम से भी जानते हैं, उस पे कंट्रोल किनका था? सातवाहनाज का कंट्रोल था। इसीलिए सातवाहनाज को क्या बोला जाता है? लॉर्ड्स ऑफ द दक्षिण पथ। कि जो रूट है जो नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रहा है, जो एंटायर रीजन सदर्न रीजन को कनेक्ट करता है, जिसको हम दक्षिण पथ बोलते हैं, उसके क्या थे? ये लॉर्ड्स थे। यानी कि आपको मैं बार-बार ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि रूट और उनके ऊपर में कैसा किसी का आधिपत्य है। जैसे मैं आपको बताऊँ, जब हम सुएज कनाल और उसकी नेवल रूट की बात करते हैं तो ब-, रोमन एम्पायर इतने ज्यादा अमीर कैसे बने? क्योंकि वो टैक्स कलेक्ट करने लग गए। किससे? ब्रिटिश से, यूरोप से टैक्स कलेक्ट करने लग गए कि भाई साहब इस रूट से अगर जाओगे तो यहाँ पर आपको क्या देना पड़ेगा? पैसा देना पड़ेगा। ठीक है, तो प्लीज ये सारी की सारी चीजें, यानी कि रूट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब चाइना, चाइना भी कम नहीं है भाई। और चाइना के बेल्ट रोड इनिशिएटिव का नाम आपने सुना होगा। और जब बेल्ट रोड इनिशिएटिव का नाम आपने सुना है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, लॉर्ड्स ऑफ दक्षिण पथ किनको बोला जाता था? आपको कह देंगे कुषाण को बोला जाता था, पांड्याज को बोला जाता था, चोल्स को बोला जाता था, तो आपको पता होना चाहिए कि सातवाहनाज को बोला जाता था। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फैक्ट है। एक और चीज याद रखिएगा, हम बात करें सिल्क रूट की, यानी कि लिटरल भाषा में समझाया जाए तो सिल्क को जिस रूट से ट्रेड किया जाता होगा उसको हम बोलते हैं सिल्क रूट। तो सबसे पहले सिल्क कहां पर खोजा गया, उसके जब हमें पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है चाइना के अंदर में आज से सात हजार पहले हमें सिल्क की चीज मिलती है। क्या मिलता है? सिल्क हमें वहां पर मिलता है। अब सिल्क जो है वो बनाना बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। पहली बात तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिल्क को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा सिल्क वॉर्म से, फिर उससे पूरा आपको घुमाना पड़ेगा, स्पन करना पड़ेगा, थ्रेड बनाने पड़ेंगे, फिर उसको आपको क्लॉथ बनाने पड़ेंगे उन धागों से, उन थ्रेड से। तो बहुत टीडियस प्रोसेस रखता था, काफी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस भी होता था। तो सबसे पहले हमें चाइना के अंदर में first invented the technique of making silk around seven thousand years, यानी कि सिल्क वॉर्म से वहां से क्या करना, सिल्क को निकालना, फिर उसे स्पिन करना, थ्रेड बनाना उससे, फिर उस थ्रेड से क्लॉथ बनाना। ये जो टेक्निक है यानी कि सिल्क बनाने की टेक्निक हमें सबसे पहले कहां पर नजर आती है, चाइना के अंदर में नजर आती है। और उन्होंने क्या किया, इसको सीक्रेट रखा, किसी के साथ शेयर भी नहीं किया। अब सीक्रेट रखा तो वो क्या करते थे, वहां पर सिल्क का प्रोडक्शन होता था और उसके बाद में देश विदेश दूर दूर तक कोने कोने तक क्या करते थे, इसको बेचने जाया करते थे। और जिस रूट से वो जाते थे, पैदल जाते थे, कैमल्स के थ्रू जाते थे, घोड़ों के साथ जाते थे, जिस रूट पे जाते थे उसको हम बोलने लग गए सिल्क रूट बोलने लग गए। क्या बोलने लग गए? सिल्क रूट बोलने लग गए। तो ये है दोस्तों जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, जिसको चाइनीज जो सिल्क के ट्रेडर थे वो इस रूट को क्या करते थे, इस्तेमाल करते थे। इवन दोस्तों वो यहां से आते थे, यहां पर आते थे, यहां से फिर क्या करते थे, सी रूट का भी यूज करते थे, यहां से इधर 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 इधर, <coughs> ठीक है। तो ये सी रूट का भी इस्तेमाल किया जाता था। तो आगे कई बार तो क्या होता था, जो चाइनीज रूलर होते थे वो क्या करते थे, सिल्क को एज ए गिफ्ट भी भेजा करते थे ईरान के अंदर में, वेस्ट एशिया के अंदर में, जिससे सिल्क की नॉलेज है वो धीरे धीरे बढ़ने लग गई। अब सिल्क की नॉलेज बढ़ने लग गई तो बात रोम तक पहुंची होगी। अब रोम में पहुंची तो उनको यार फैशन का जरिया बन गया। कहने लगे कि भाई साहब आप क्या करें, अब हम क्या करेंगे, इसको फैशन के रूप में पहनेंगे। जैसे आजकल कपड़ों के फैशन चलते हैं ना, वैसे उस टाइम पे सिल्क का फैशन चल रहा था, क्योंकि सिल्क बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव था।
बहुत दूर से आया करता था, बहुत ज़्यादा टैक्स लगता था। कई सारे राजाओं ने उस रूट में कोशिश करी कि ये जो सिल्क रूट है इसको कंट्रोल किया जाए। अब इस रूट को अगर कंट्रोल किया जाएगा, अभी कुषाण आएंगे, क्योंकि अभी देखिए क्या जिक्र किया, यहां पर सेंट्रल एशियन रीजन की आप बात कर रहे हो ना शायद, तो अभी कुषाण भी आएंगे, है ना। तो मैं आपको ये कह रहा हूं <coughs> सॉरी, तो क्या होता था, टैक्स लेते थे इस सिल्क रूट को कंट्रोल करके। अब टैक्स लेते थे तो ट्रेडर्स को क्या मिलता था, ट्रेडर्स को कहा जाता था कि भाई साहब यहां पर लुटेरे बहुत हैं, रॉबर्स बहुत हैं, तो आपका ये क्या है, सिल्क लुट ना जाए, बर्बाद ना हो जाए, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, आपको प्रोटेक्शन देंगे। क्या देंगे? प्रोटेक्शन देंगे। आप हमें पैसा दो, हम आपको क्या देंगे, प्रोटेक्शन देंगे। प्रोटेक्शन मनी ली जाती थी, है ना, ठीक है। फिर सिल्क रूट जो है कुषाण के द्वारा, अभी मैंने आपके साथ जिक्र किया, कुषाण जो सेंट्रल एशिया के रीजन से लेकर आया जाए, वो भारत के नॉर्थ वेस्ट एरिया तक लेकर आया जाए, वहां तक कंट्रोल करते थे। तो ये जो सिल्क रूट का ये वाला हिस्सा है, इस वाले हिस्से को कौन कंट्रोल करते थे? कुषाण कंट्रोल करते थे। इसीलिए सिल्क रूट का हमने क्या किया, जिक्र किया। यहां पर क्या किया है, जिक्र किया। ठीक है, क्लियर है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कुषाण भी आपके अंदर में। कुषाण के अंदर फिर अभी कनिष्क को भी देखेंगे हम। आपको पता होना चाहिए कि सोने के सिक्के सबसे पहले जो अर्लीस्ट कहा जाता है, जो हमें पढ़ने में मिलता है, वो किसका मिलता है कि कुषाण ने अर्लीस्ट गोल्ड के कॉइन्स अगर किसी ने रिलीज किए तो कुषाण के बारे में पढ़ने को मिलता है। ऑलरेडी एक बार ये क्वेश्चन आ चुका है, है ना। दूसरी चीज, इनका जो पावर सेंटर था वो कहां का था? एक पेशावर के अंदर में और एक मथुरा के अंदर में, तक्षशिला भी इन्हीं के अंदर में था, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्या कि रोमन एम्पायर की तरफ जो रास्ता जाता था, अगर नीचे की तरफ शिप की तरफ आना है तो यहां पर इनको टैक्स क्या करके देकर आना ही पड़ेगा। और इन्हीं के अंदर में क्या थे, कनिष्क थे। अब कनिष्क को याद करिए, कनेक्ट करिए बुद्धिज्म से, तो अब क्या करेंगे, बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार पढ़ेंगे। देखिए सारी चीजें इंटरकनेक्टेड है आपस में, मैं इंटरकनेक्ट करके पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं आप सभी को। मैं क्या पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप ये समझिए कि यहां से कुषाण को पढ़ा, कुषाण के अंदर में कनिष्क थे। अब कनिष्क के समय पर क्या हुआ था दोस्तों, बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। अब बुद्धिस्ट काउंसिल के अंदर में क्या हुआ था दोस्तों, आप सभी को पता होगा, बुद्ध चरित्र के बारे में आपने सुना होगा। तो बुद्ध चरित्र क्या है? बुद्ध चरित्र बायोग्राफी है किसकी? बुद्ध की। वो किसने लिखी? अश्वघोष जी ने लिखी थी। This is very important fact for your exam, triple star mark लगा दिया। अश्वघोष के द्वारा लिखी गई बुद्ध चरित्र। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे, ऑलरेडी ये क्वेश्चन आ चुका है कि बुद्ध चरित्र रिटर्न बाय, तो किसके द्वारा? अश्वघोष के द्वारा। और अश्वघोष किसके कोर्ट में थे? पोएट थे। कहां पर थे दोस्तों, किसके दरबार में थे? आपके कनिष्क के दरबार में थे, ठीक है। Lived in his court and wrote in Sanskrit. तो प्लीज ये कुछ चीजें हैं जो मैं आपके साथ इंटरकनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको इजीली क्या हो जाए, पढ़ने में समझ आ जाए, <clears throat> ठीक है, ठीक है। <coughs> इन्हीं के राज्य के दौरान में, क्योंकि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल की हम बात कर रहे हैं, है ना, बुद्धिज्म के अंदर में महायान और हिनायान दो प्रकार के हमें बुद्धिज्म देखने को मिलते हैं। लेकिन जब इनका प्रचार प्रसार था तो महायान बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार थोड़ा ज्यादा होता है। तो महायान के अंदर में क्या हुआ, आप सभी ने बोधिसत्व का नाम सुना है, बोधिसत्व का नाम सुना होगा, है ना। तो बोधिसत्व क्या कहते हैं? बोधिसत्व ये होता था कि एक इंसान या एक नॉर्मल पर्सन जिनको क्या मिले, एनलाइटमेंट मिल जाए, है ना, तो वो अकेले कहीं पर भी जाकर रह सकते हैं क्योंकि एनलाइटेंड हो गए। लेकिन वो समाज के अंदर में रहना प्रेफर करते हैं इसलिए क्योंकि और लोगों को क्या कर सके, एनलाइटन कर सके। तो बोधिसत्व दोज हु अचीव्ड क्या, एनलाइटमेंट, और वो सोसाइटी में, समाज में रह रहे हैं जैसे और लोगों को भी क्या कर सके, एनलाइटन कर सके, ठीक है। और भी कुछ चीजें हुई, जैसे पहले बुद्ध जी की जो चीजें होती थी वो उनके कुछ साइंस के द्वारा हमें समझने में मिलती थी। जैसे अगर एनलाइटमेंट की बात करें तो उनके बारे में स्कल्पचर ऐसा बना होता कि पीपल ट्री है, तो उनके एनलाइटमेंट की हम बात करते हैं। लेकिन बाद में क्या होने लग गया, मथुरा के अंदर में और तक्षशिला के अंदर में बुद्ध के क्या मिलने लग गए, स्टैच्यूज भी बनने लग गए। मैं फिर कह रहा हूं, महायान बुद्धिज्म के आने के बाद में एक ट्रेडिशन चेंज होता है। क्या होता है, ठीक है, मैं यहां पर यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि ट्रेडिशन क्या चेंज होता है। पहले अगर बुद्धिज्म के बारे में हम बात करते थे या हम पीपल के पेड़ जो साइन है किसका, एनलाइटमेंट का, उनको हम देखते थे, वो स्कल्पचर्स हमें देखने को मिलते थे। लेकिन यहां से तक्षशिला में, मथुरा में बुद्ध की तस्वीरें बनने लग जाती हैं, मूर्तियां बनने लग जाती हैं। क्या बनने लग जाती हैं? मूर्तियां बनने लग जाती हैं। और दूसरा क्या चेंज आता है दोस्तों, बोधिसत्व, जो मैंने आपको बताया, क्या बताया कि person who had attained enlightenment and after attaining enlightenment they could live in complete isolation and meditation, but they choose world to teach and help other people. इनको हम बोलते थे बोधिसत्व। तो इन बोधिसत्वा की भी क्या होने लगी, वॉरशिप होने लगी, इनकी भी पूजा पाठ होने लगी, और ये Central Asia, China, Korea, Japan, इन सब में इनका प्रचार प्रसार होने लग गया, है ना, ठीक है। भारत के अंदर में अगर बुद्धिज्म देखें तो आपका वेस्टर्न साइड, सदर्न साइड, यहाँ पर बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार होता है। अगर हम विदेशों में देखें तो विदेशों में भी इसका होता है, जैसे Myanmar, Thailand, South East Asia. Even दोस्तों एक और चीज, The older form of Buddhism known as Theravada, ये हमें कहाँ देखने को मिलता है? इस समय पर ये भी हमें थोड़ा सा पॉपुलर होता हुआ नजर आता है। आपने थेरावाद की जब आप सुना होगा तो ओडिशा के अंदर में आपने थोड़े थेरावाद का जिक्र सुना होगा जब आप एंशिएंट पढ़ते होंगे तो। तो मैं आपको समझाने की कोशिश यही कर रहा हूं कि बुद्धिज्म था, बुद्धिज्म के बाद में अलग-अलग उसके अलग-अलग सेक्ट भी बने, हिनायान, महायान, थेरावाद जिसको हम ओल्डर बुद्धिज्म कहते हैं, ये भी पूछ लेंगे आपसे, which of the following is known as the older Buddhism, तो कौन सा है? वो वाला बुद्धिज्म है। बुद्ध चरित्र किसने लिखी? अश्वघोष ने लिखी, ठीक है। अब क्या होता था, अभी तक हमने क्या पढ़ा? ट्रेड, ट्रेड रूट, किंग्स, ये सब पढ़ लिए। अब क्या होगा, कई सारे लोग ट्रैवल करेंगे, स्पेशली चाइना से बुद्धिज्म को जानने के लिए, बुद्धिज्म को पढ़ने के लिए बहुत सारे लोग ट्रैवल करके आएंगे भारत के अंदर में। तो उनके बारे में कुछ चीजें लिखी हुई हैं आपके NCERT में। फायान आप सभी जानते हैं 1600 साल पहले आए, शुआनज़ैंग 1400 साल पहले आए, क्विंग 50 ईयर्स आफ्टर शुआनज़ैंग के बाद में आए। और वो किस लिए आए? बुद्ध से रिलेटेड जो उनकी मोनेस्ट्रीज हैं उनको देखने के लिए, उनको सीखने के लिए यहां पर आते थे। यहां पर जब आए हैं तो उन्होंने रास्ते में बहुत सारी चीजें लिखी। सबसे पहली बात तो उन्होंने ये लिखा कि रास्ते में जाते हुए उनको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, और कठिनाइयों का सामना करना पड़ा इस कारण से उनको बहुत सारे साल लग गए वहां तक पहुंचने में। और उसके बाद में जब वो वापस गए तो अपने साथ बहुत सारी किताबें लेकर गए। क्या लेके गए? बहुत सारी किताबें लेके गए। जैसे शुआंग जैंग साहब जब चाइना वापस गए थे तो बुद्ध की एक स्टैचू लेकर गए जो गोल्ड, सिल्वर, सैंडलवुड से बनी हुई थी। 600 से ज्यादा मैन्युस्क्रिप्ट्स लेकर गए यहां पर, और उसके बाद में क्या किया, उसे वहां बैठकर ट्रांसलेट किया। लेकिन जब वहां पहुंचे तो उन्होंने कहा कि जो 600 से ज्यादा मैं मैन्युस्क्रिप्ट्स लेकर आया हूं उसमें से 50 तो क्या हुआ, नदी में डूब गई, मेरे पास है ही नहीं, वापसी है ही नहीं। लेकिन क्या है, जितने भी मैं लेकर आया हूं उनको मैंने क्या किया है, संस्कृत से ट्रांसलेट किया किसके अंदर में, मैंड्रिन चाइनीज लैंग्वेज के अंदर में। यानी कि आप सोचिए यहां का ज्ञान कैसे वहां तक पहुंचता है, ये चीज हमें इस चैप्टर से देखने को मिलती है। और स्वांग जैंग वो नालंदा में पढ़ना चाहते थे, क्योंकि नालंदा बुद्ध जी के बारे में पढ़ने के लिए एक बहुत बड़ा एपिसेंटर था। तो क्या था, नालंदा कहां पर है? बिहार में, है ना। तक्षशिला कहां पर है? कल ही पढ़ा था हमने, मतलब तक्षशिला कल नहीं, बहुत दिन पहले। कंधार, उधर चले जाओगे, ठीक है।
किधर? उधर ऊपर अफगानिस्तान और उधर पूरा का पूरा, पहले तो नहीं डिवाइडेड था ना कि अफगानिस्तान और सब, कंधार, उसके अंदर में तक्षशिला। इधर आगे हम कहां पर? नालंदा। नालंदा कहां पर है? बिहार के अंदर में। और वो कहा जाता है कि बहुत फेमस बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री थी। और नालंदा का जिक्र किया जाता है किसके द्वारा? किसके द्वारा? शुआंग जैंग के द्वारा अपनी किताब के अंदर में, कि भाई साहब इसलिए मैं नालंदा के अंदर में क्या चाहता था? पढ़ना चाहता था, नालंदा के अंदर में पढ़ना चाहता था। तो आप ये सारी चीजें देख सकते हैं। फिर उसके बाद में देखिए भक्ति मूवमेंट शुरू होती है, शिव जी की पूजा, विष्णु जी की, गॉडेस यानी कि दुर्गा जी की, इन सब की धीरे धीरे पूजा होनी शुरू होती है। इनके बारे में पढ़ेंगे, भक्ति मूवमेंट वाला जब चैप्टर आएगा तो हम पढ़ेंगे भगवत गीता के बारे में, अर्जुन के बारे में, कृष्ण जी के बारे में, ये सब चीजें हम पढ़ेंगे, धीरे धीरे पढ़ेंगे। लेकिन भक्ति मूवमेंट भी शुरू होता है जिसके अंदर में डिवोटी क्या करते हैं, वर्शिप करते हैं डीटी को, बिल्कुल अपने लगन से, मन से पूजा पाठ करते हैं, ठीक है, ठीक है, सारी की सारी चीजें होती है इसके अंदर में। तो अब आपको अपनी नॉलेज चेक करनी है, ठीक है, कि मुवेंदर कौन थे, लॉर्ड्स ऑफ दक्षिण पथ कौन थे, अश्वघोष किससे कनेक्टेड है, जुआंग जैंग किससे कनेक्टेड है और बोधिसत्वा किससे कनेक्टेड है, और why did kings want to control silk route. अब ये क्वेश्चन देखिए, इसको मेंस में आज कैसे आपसे पूछा जा सकता है। जीएस पेपर वन में क्यों नहीं पूछा जाए कि अभी रिसेंट टाइम में जब हम चाइना को देखते हैं कि वो बेल्ट रोड इनिशिएटिव को एक्टिवेट करने की कोशिश करता है, वो सिल्क रूट को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, और एंशिएंट टाइम में कई सारे किंग्स भी इसको क्या करते थे, कंट्रोल करने की कोशिश करते थे। तो आपसे यहां से आएगा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि क्या इंपॉर्टेंस है, क्या खासियत है सिल्क रूट की कि एंशिएंट टाइम के किंग से लेकर प्रेजेंट टाइम में चाइना उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा। छठी क्लास की एनसीईआरटी, छठी क्लास की एनसीईआरटी में आपको क्या लगता है कितना आप दे देंगे? बच्चा वो हम हैं, हम हम हैं तीस साल के, पच्चीस साल के, इक्कीस साल के, बाईस साल के। वो छठी क्लास में पढ़ने वाला ग्यारह साल का बालक, बालिका मासूम, उसके लिए इससे बड़ा चैप्टर दे दिया तो बर्बाद हो जाएगा वो, ठीक है, ठीक है, कंपाइलेशन भी करा लेंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा पढ़ लो, आधा आधा घंटा रोज पढ़ो, आपकी क्लास सिक्स एनसीईआरटी कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो ये क्या है? Hey don't ever let somebody tell you. ये चीज मैं आपसे हमेशा कहता रहता हूं कि किसी को भी अपने आप को ये मत बताने दो कि आप ये नहीं कर सकते। आज एक नोटबुक उठाइए और उस नोटबुक को उठाने के बाद उसमें लिखिए कि आज से दस साल के बाद आपको कहां अपने आप को देखना है, आज के चार साल के बाद आप अपने आप को कहां देख रहे हो।
ट्रस्ट मी, आप जब लिखोगे तो आसपास की जो चीजें हैं वो आपको पुश करना शुरू करेंगी। आप अपने एक्शंस को और ज्यादा उस तरफ लेके जाओगे कि हाँ मुझे ये चीजें क्या करनी है, अचीव करनी है। और ट्रस्ट मी ये वो चीजें होंगी। तो आज आपको ये लिखना है, ठीक है। You can't do something, not even me. Even दोस्तों मैं, आपका टीचर, आपका दोस्त, आपका भाई, मैं भी बताऊं कि आप ये नहीं कर सकते, तभी भी आपके मन में होना चाहिए कि कैसे नहीं कर सकते। आपसे नहीं हो पाया होगा, आपने नहीं किया होगा उस तरीके का, हो सकता है आपकी सिचुएशन अलग रही हो, मैं करूंगा, मैं करूंगी, मैं क्यों नहीं कर सकता। ये एटीट्यूड लेकर आपको आगे चलना है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, मंडे को मिलेंगे। आज आपको अपना पूरा दिन पढ़ाई में देना है। कल आपको एनालाइज करना है कि पूरा के पूरे वीक में आपने कितने घंटे प्रॉमिस किया था, कितने घंटे आपने पढ़ाई करी है, ठीक है। तो मिलते हैं मंडे को। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।